आज इविका के प्रमुख साधन रभी की फसल की प्रमुख फसल कौन सी है? तो इसकी प्रमुख फसल होती है गेहूं अब यह जो रभी की फसल होती है इसका जो फसल चक्र होता है वो अक्टूबर से लेकर के कहा तक होता है मार्च तक अक्टूबर से मार्च तक इसका फसल चक्र चलता है यानि कि अक्टूबर में इसे बोई जाती है और मार्च में इसे काट ली जाती है इसके अलाबा जो गेहू है उसी के साथ साथ रभी की फसल में और जैसे क्या आता है सरसों, जो, चना, दलहन, इत्यादी जो है वो रभी की फसलों में सम्मिलित है इसी प्रकार फसलों के दो प्रकार और होते हैं रभी के साथ साथ एक और फसल होती है कौनसी खरीफ की फसल खरीफ की फसल में मुख्य तया क्या क्या होते हैं देखिए इसमें होता है चावल, मक्का, ज्वार, बाजरा, सोयाबिन, इत्यादी और इसका जो फसल चक्र होता है वो कहां से कहां तक होता है जुलाई से लेकर के अक्टूबर तक जुलाई से अक्टूबर और तीसरी होती है जायत की फसले जो की गर्मी में हमें बहुत ही राहत देती है तो जो जायत की फसले है वो लगबग मार्च अपरेल में होती है तो इसमें क्या होते है जैसे की तर्वूज, खीरा ककडी ठीके ये सबी जहें इसमें शामिल होते है तो यहाँ पर अमारा question था कि रभी की प्रमुक फसल कौन सी होती है गेहु गेहु के बारे में एक दो चीज और जान लेते हैं कि गेहु का जो उत्पादन है वो राजस्थान में सबसे ज़्यादा कहा होता है तो आप लोग याद रखियेगा हनुवानगर और श्री गंगा नगर में सबसे उत्तम किस्म के जो गेहु हैं वो उगते हैं इसके अलावा सबसे ज़्यादा उत्पादन भी यही पर होता है पूरे के पूरे राजस्थान में और यदि हम पूरे भारत देश की बात करें तो कौन सा राज्य है जो गेहु के उत्पादन में नंबर वन पर आता है दाट इस युप्पी उत्तर प्रदेश हमारा अगला कॉशन है मरुस्थली ये राजस्थान में सरवाधिक बोया जाने वाला खाना कौन सा है तो याद रखिएगा इसका अंसर हो जाएगा बाजरा यहीं कि सबसे ज़्यादा वहाँ पर बाजरा ही उगाया जाता है अच्छा बाजरे के बात करते हैं हम तो बाजर के उत्पादन में और यहीं राजस्थान में बात किया जाए कि कौन सा जीला प्रतम इस्थान पर है तो जिस प्रकार बाजरा होता है उसी प्रकार से बाजरे का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है और देश में भी राजस्थान का ही प्रतम इस्थान है तो जिस प्रकार रभी के मुख्य फसल गेहूं होती है, राजस्तान में, उसी प्रकार से खरीफ कीations क्या होती है, बाज्रह नेक्स्थ कोश्शन है, देश के माल को बाहर भेजना क्या कहलाता है, तो इसे कहते हैं, निर्याइत करना, और यदि हम बाहर से माल मंगवाते हैं, तो उसे बोलते हैं आयार्थ क्लास छे का अगला कोश्चन है अती वर्ष्टी का अर्थ है तो इसका अर्थ होता है बहुती ज़्यादा बारिश होना या इसे क्या कहेंगे हम अती वर्षा खर्वूज, तर्वूज, ककडी किस प्रकार की फसले हैं तो अभी हमने पढ़ा था ये हैं जायद की फसले पॉल्टरी फार्मिंग क्या होता है जहां पर मुर्गी का पालन किया जाता है तो मुर्गी पालन को ही क्या कहा जाता है पॉल्टरी फार्मिंग पशुपालन में राज्य का देश में कौन सा इस्थान है तो आप लोग याद रखिएगा राजस्थान का पशुपालन में द्वित्तिय इस्थान है यहाँ से एक बात और ध्यान में रखें कि जो पशुगर्णा होती है वो प्रत्येक पांच वर्ष में की जाती है इसके अलावा पशुओ की यदि हम बात करें तो सबसे जादा जो गाएं हैं वो कहाँ पर पाई जाती है उदायपुर में गाएं की द्रश्टी से उदायपुर जीला जो है वो सम्रिद्ध है ठीक है इसके अलावा अगर हम भेसे की बात करें भेस की बात करें तो जो भेस है वो जैपुर में सरवाधिक पाई जाती है इसी प्रकार भेड बक्रिया जो है वो बाड बेर में सरवाधिक पाई जाती है और जो गोड़े है वो बीका निर में और उट तो आप लोग चानते ही होंग ओपाएजाए राज़ास्थान में मान्सुन का जुवा कहा जाता है जो मान्सुन के जुवा करती है खे । यह आएगी, खेती ख्रश्श returns यह कहा जाता है राजस्थान का कितना प्रतीशत भूभाग मरुस्थल है तो लगबख 60% भूभाग जो है वो मरुस्थल है यदि हम बात करें पश्चिमी मरुस्थल ये प्रदेश की तो इसके अंदर कुल 12 जीले जो है वो इसमें सम्मिलित है तो इसके अंदर मुख्यत या कौन-कौन से है देखिए सबसे पहले आता है बाड मेर फिर आता है जोधपूर उसके बाद जेसल मेर दैन बीकानेर ठीक है बीकानेर के बाद जो गंगा नगर है उसका भी भाग आता है हनुमान गड़ भी आता है जालोर है पाली है नागोर है चूरू जुन-जुनू और सीकर ये सभी के सभी किसमें आते हैं पश्ची में मरुस्तह लिए प्रदेश में तो वन टू त्री फोर वाई सिक सेवन एट नाइन तैन इलेवन त्वेल टोटल बार है जो जीले है वो किसमें आते हैं पश्ची में मरुस्तह लिए प्रदेश में और इस भाग में पूरे राज्य की 40 प्रतिशत जनसेंख्या जो है वो निवास करती है देश में सरवाधिक बाजरा, सरसों और गवार का उतपादन कहां होता है बाजरे के बारे में हमने पढ़ ही था फिर सरसों और गवार इन तीनों का ही जो उत्पादन है सबसे ज़्यादा वो होता है राजस्थान राज्य में सबसे ज़्यादा गेहु का उत्पादन पड़ी चुके हैं हम किसमें होता है गंगा नगर में सबसे ज़्यादा खनीज कोन सा होता है राजस्थान में तो याद रखिएगा रॉक फोस्फेट रॉक फोस्फेट खनीज जो है वो राजस्थान में सबसे ज़्यादा उपलब्ध है इसके अलब आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो राजस्थान है वो एकमत्र किस चीज का एकमत्र उत्पादक राज्ज है ठीक है किस खनीज का सीसा जस्ता सैलेनाइट और वोलस्टोनाइट मतलब इसमें हमारा एक अधिकार है सीसा, जस्ता, सेलेनाइट और वलेस्टोनाइट में और अभी हाली में जो राजस्थान एक्जाम हुए थे उसमें सीसा, जस्ता और वलेस्टोनाइट के बारे में भी पूछा गया है और सेकंडरी ये तो हो गया प्राइमरी इसके अलावा कुछ secondary खनीज है, जैसे कि चांदी हुआ, जिपसम हुआ, कैल साइट है, इनका भी लगभग लगभग पुरा का पुरा उत्पादन जो है, वो कहा होता है, वो होता है राजस्थान में, तो यहाँ पर जो भी हमारे राजस्थान के मुख्य खनीज है, आपको उ प्रसिद है, इनसे सम्मंदित कोश्चन अकसर एक्जाम में पूछे जाते हैं, अगला हमारा जो टॉपिक है, वो है राजस्थान में आधार भूत सेवाएं, दो अजार ग्यारा की जनगर्णा के आधार पर राजस्थान के कुल साक्षरता प्रतीशत है, तो साक्षरता प् पूछन से ले सकते हैं, इस प्रकार का प्रस्णि पूछा जा सकता है कि पांसो से ज़्यादा जन संख्या गनत्व कहां पर है so two whoty जीले होंगे from jayipur और भरत पूर यहाँ पर पांसो सेary ज्यादा जनसंख्या गनत्व है राजस्थान का लिंगा नुपाद भी आपको याद होना चाहिए यह है 928 वही पर साक्षरता में यदि आप से पूछ लिया जाए कि फीमेल की साक्षरता क्या है ठीक है महीलाओं की जो साक्षरता है वो कितनी है तो वो है 52.1 प्रतीशत जनसंख्या की द्रश्टी से राजस्थान का इस्थान वो है आठवा कौन सा इस्थान है आठवा क्षेत्रफल की द्रश्टी से तो राजस्थान पहला है ही तो जनसंख्या की द्रश्टी से कौन सा इस्थान है आठवा और सबसे कम जनसंख्या गनत्व यदि पूछ लिया ज के लिए खेल यह चैक यह तो यह कितरा है 17 व्यक्ति 17 व्यक्ति प्रति वर्ग किल्यों मेटर क्या में करूं है कि सथा घंचाण सोर खरते हैं और और मात्र 17 व्यक्ति प्रतिवर्ग किलोमेडर जेसलमेर में तो यहां से आप आइडिया लगा सकते हैं कुछ और चीजे हम जान लेते हैं यहां पर साक्षरता के बारे में तो जैसा कि आपको पता ही है कि 66.11 जो है वो क्या है राजस्थान में साक्षरतादर है वहीं अधर हम पुरुषों की बात करें ठीक है तो पुरुषों की कितनी है 79.2 प्रतिशत और महिलाओं की बात करें तो वो हमने देखी थी 52.1 प्रतिशत यह याद रहे है वैरी इंपोर्टेंट उसके अलावा नियूंतम साक्षरता वाला जीला यदि आपसे पूछ लिया जाए कि कहां पर सबसे कम साक्षरता है तो वो है जालोर में ठीक है और सबसे अधिक साक्षरता आपसे पूछ ली जाए क्या पूछ ली जाए सर्वाधिक साक्षरता तो आंसर क्या हो जाएगा कोटा ठीक है कोटा में सबसे ज्यादा साक्षरता है वही हम थोड़ा ओर डिटेल में जाए तो देखिए महिलाओ और पुरुषों को केटेग्राइज करें यदि हम तो पुरुषों में बात सिर्फ हम पुरुषों की कर रहे हैं तो सबसे कम जो साक्षरता है पुरुषों की ठीके पुरुषों में सबसे कम साक्षरता जो आज़ती है वो आजाती है वागण प्रदेश के जीले हैं जैसे कि ये प्रताबगड़ है और बांसवड़ा है थी नियुन्तम साक्षर्ता है वो पर्टिकुलर कहां पे हैं जालूर में हैं तो यहां पर याद रखने वाली बात कुई पूरुशों के लिए कि सबसे कम प्रताबगर्ड और बांस्वाड़ा और सबसे जादा जुन-जुनू क्वश्चन है एक सो आठ नी शुल्क आपात कालिन सेवाएं सम्बंदित है तो यह किस से सम्बंदित होगी बात आपात कालिन सेवाओं की हो रही है तो यह स्वस्तिय सुविधाओं से सम्बंदित है स्वस्तिय से 2011 की जंगर्ना के अधार पर राजस्थान में वहीला साक्षरता अभी अभी हमने जस्ट देखा था कितनी साक्षरता है यह 52.1 राजस्थान में नीशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा किस आयूबर्ग के बच्चों के लिए है तो याद रहे 6 से लेकर के 14 वर्ष के बालक पलिकाओं के लिए यह है अनिवार्य नीशुल्क भी होगी और अनिवार्य भी होगी दवाईयों का विक्रए एवं निर्मान लाइसेंस कोन सा विभाग प्रदान करता है तो दवाईया है तो कौन सा विभाग होगा स्वास्थी विभाग ही होगा ठीक है तो स्वास्थी विभाग ओशिदी नियंत्रन संगधन ओशिधी नियंत्रन संगठन जो है ये क्या करता है दवाईयों का विक्रे एवं निर्मान लाइसेंस कौन ये विभाग जो है प्रदान करता है बात यहाँ पर किसकी हो रही है दवाईयों को बेचना है बनाना है तो उसका जो लाइसेंस है वो कौन सा विभाग देता है स्वास्तिय विभाग ओशिधी नियंत्रन संगठन प्रदान करता है बैंक एक ऐसी संस्था है जो का विवसाई करती है तो नाम जब बैंक का आता है तो बात किसी आएगी अव्यस्य बाते मुद्रा की आएगी अगला कोश्चन है जो की हाली एक्जाम में पूछा हुआ भी है राजस्थान राज्य परिवहन निगम तो एक्जाम में कोश्चन किस प्रकार से आया था कि चार अलग-अलग संगठन दे दिये गए थे और उनके सामने उनकी इस्थापना की जो दिनांखे वो दे दी गई थ कि कौन सा संगठन कभ स्थापित हुआ तो आपको यह याद होना चाहिए तो राजस्थान राज्य परिवहन निगम कभ स्थापित हुआ था यह स्थापित हुआ था एक अक्टूबर 1964 में एक अक्टूबर 1964 में राजस्थान राज्य परिवहन निगम की स्थापना हुई थ पश्चीमी रेलवे क्षेत्री ये प्रेशिक्षन केंद्र इस्थित है तो आपको याद होना चाहिए ये इस्थित है उदायपूर में कहा है उदायपूर कौन से हवायड़े भारती वायू सेना के अधीन है तो हवायड़ो के नाम है बीकानेर सूरतगढ जेसलमेर राजस्थान में सडकों की सर्वादिक लंबाई है कौन से जीले के अंदर होगी अंसर हो जाएगा जोधपूर जोदपूर में सबसे ज़्यादा सड़के है सबसे लंबा राष्ट्रिय राजमार्ग कौन सा है तो याद रहे यह है NH 15 सबसे लंबा राष्ट्रिय राजमार्ग है तो यह राज्य का सबसे लंबा राष्ट्रिय राजमार्ग है NH 15 इसकी जो लंबाई है वो है 875 किलो मिटर तो कौन-कौन से जीलों से होकर यह गुजरता है यह है गंगा नगर, हनुमानगर, भीकाने, चोधपूर ठीक है यह सबी है लगबक चेसल मेर, बाड मेर और कहा से कहा तक जाता है यह तो पठान कोट से कांडला, बंदरगाह तक सबसे छोटा राष्ट्री राजमार्क की यदि हम बात करें तो यह कौन सा है, 71B है और कौन सा जीला आता है इसमें तो याद रखिएगा अलवर राज्य में सडकों की सबसे नियूंतम लंबाई, यदि बात हो रही है लंबाई की ठीक है तो आप याद रखें इसका आंसर होगा धोल को क्योंकि यह जीला भी सबसे चोटा है तो हम कॉमन सेंस लगा सकते हैं कि लंबाई भी यहीं पर सबसे कम होगी और इसी प्रकार इसे याद भी रखा जा सकता है अगला कोशन है बहुती अच्छा कोशन है राजस्थान में रेलवे के कितने जोन है याद रखेंगा रेलवे के दो जोन है कितने जोन है दो एक तो है उत्तर और दूसरा है पश्चिमी तो उत्तर पश्चिमी रेलवे इसको पूरा याद रखें उत्तर पश्चिमी रेलव और दूसरा है आपका पश्चीमी मध्य रेलवे याद रखिएगा इसका मुख्यालाई है जैपुर में और इसकी 2002 में इस्थापना हुई थी अप्टूबर 2002 में इसके अलावा हम रेलवे की बात कर रहे हैं तो एक चीज और ध्यान में रख सकते हैं कि इसके टोटल कितने मंडल है पांच मंडल है ठीके पांच मंडल में कौन-कौन से जी ले आते हैं दाट इस जैपुर तो आएगा ही जैपुर के अलावा अजमेर बीक बीकानेर जोदपूर और है कोटा जैपुर अजमेर बीकानेर जोदपूर कोटा यह जो है पांच मंडल राजस्थान में है रेलवे के राजस्थान में कितने मंडल है यह हम देखी चुके है कितने मंडल है फिर से रिकॉल कर लीजिए ठीक है सबसे पहले जैपूर फिर बानेर फिर जोधपूर और उसके बाद कोट गुचा कि राजस्तान में पहली इलगाड़ी कि आप अपर बात हो रही है तो जो प्रतम रेल है वो कहां से कहां तक चलाई गई थी देखिए जैपुर रियासत से बांदी कुई कहां से कहां तक जैपुर रियासत में आगरा फोर्ट से बांदी कुई के बीच हो है कहां से कहां तक आगरा फोर्ट से बांदी कुई याद रखिएगा आगरा फोर्ट से बांदी कुई और सन भी याद रखेंगे कब स्टार्ट हुई थी ये 1874 में 1874 में प्रथम रेल जो है वो चलाई गई थी और इससे सम्मन्दित एक बात और याद रखें 1864 में तो रेल चलाई गई थी और 1879 में क्या हुआ था अजमेर में लोको कार खाना भी इस्थापित हुआ था कहां पर अजमेर में अगेन हाली में पूछावा कुशन आया है चूहों के कारण किस मंदिर को जाना जाता है तो याद रहें कर्णी माता का मंदिर करणी माता का जो मंदिर है वो चूहूं के लिए फेमस है और कहां पढ़ता है ये देशनोक और ये कहां पर है बीका निर तेशनोफ बिकानिर में करणी माता का मंदिर है चुहों के लिए famous है मुख्यत यहाँ पर कौन से color के चुहे पाए जाते है सफेद रंग के फिर से question आया है उटो के देवता के रूट में किसे पुझा जाता है वीडियो का जो exam हुआ था प्री exam उसके अंदर यह question पूछा गया था ठीक है उटो के देवता के रूट में जो famous है वो है पाबू जी कौन है पाबू जी क्या है यह एक लोग देवता है देखे क्या question आया है राजस्थान के मात्रभाशा क्या होगी राजस्थानी खाटू शाम जी का मंदिर किस जीले में है सबसे पहले नाम से पता चल रहा है कि यह खाटू शाम नमा के गाउं है ठीक है वहाँ पर है और यह जो खाटू शाम गाउं है खाटू शाम मंदिर है वो कहाँ पर है राजस्थान के सीकर जीले में है अगला प्रश्न है राजस्थान के आदिवासियों का सबसे बड़ा मेला कौन सा है तो बहुती फेमस और इंपोर्टेंट कोश्चन भी है ये और इस थान भी बहुत फेमस है चैके अब ये कहा है याद रखिएगा ये डूंगरपूर जीले में है डूंगरपूर जीले का ये एक प्रसिद मेला है बनेश्वर मेला कोन आते है यहाँ पर आदिवासि लोग जो है ये जो डूंगरपूर जीला है वो TSP एरिया होता है तो obviously यहाँ पर जो आदिवासी लोग है वो सबसे ज़ादा आएंगे इसलिए इसे क्या कहा जाता है आदिवासीों का सबसे बड़ा मेला कहा जाता है तो मेला कब भड़ता है आप लोग ध्यान रखें यह जो मेला है वो है माग शुकल पूर्णिमा के अउसर पर आप लोग सोम माही जाकम कई बार पूछा हुआ प्रशन है बहुत अक्सर यह आता रहता है एक्जाम में यह सब कुछ आपको पता होना चाहिए ठीक है सोम माही और जाकम का पवित्र संगम है यह जो बेनेश्वर स्थान है यही पर है यही पर मेला लगता है सातूरी तीज कब मनाई जाती है देखिए जो सातूरी तीज है वो भद्रपद महा में मनाई जाती है तो आप लोग याद रखें भद्रपद के कृष्ण पक्ष की तरतिया को ठीक है सातुडी तीज को सातुवा तीज बोलते है इसके अलावा इसे कजली तीज भी बोला जाता है आपने नाम सुना होगा कजली तीज का ठीक है इसे कजरी भी बोलते हैं कई जगए पर कजरी तीज इसके अलावा इसे बुड़ी तीज भी बोला जाता है तो साथुडी तीज आ जाएं चाहे कजली तीज पूछें कजरी या फिर मूडी तीज ये सभी जो नामें एक ही हैं और ये कब होता है भादरपद कृष्ण पक्ष तरतिया को और यदि ये पूछ लिया जाए कि सबसे ज़्यादा फेमस कहा होता है ये तो आप लोग याद रखिएगा युपी में ये बहुत ही ज़्यादा प्रचली थे पंद्रह सो पिच्चल सी स्वी की बात हो रही है यहाँ पर ठीक है अकबर के राज में फतहपुर सीतरी में अकबर से किस संत ने भीट की थी तो नाम याद रखिएगा इन संत का आप दादू दयाल और इन्होंने इनकी बहुत ही आउभगत की बहुत ही और सबसे में चीज ये कि लगा तार 40 दिन तक इनके जो है उपदेश इन्होंने सुने थे कि इन्होंने अकबर ने 40 दिन तक संत दादू दयाल के उपदेश भी सUNGने थे पुर्ण भक्ति और भाव के साथ में तो मुगलों का यही एक मात्र ऐसा राजा था जिन्होंने हिंदूओं का भी आधर मां सम्मान किया था हिंदू लिए नहीं अपितू जितने भी धर्म हुए थे सभी का इन्होंने पुरा सम्मान किया था विश्न्वी संपरदाई के प्रवर्टक कौन थे देखिये राजस्थान का कोई भी एकजाम हो, लोग देयुता से, प्रश्नी जरूर जरूर आते हैं, इस टॉपिक को जरूर करके जाएं। इंपोर्टन टॉपिक है तो विश्णोई संप्रदाई के जो प्रवर्तक है वो याद रखिएगा वो है जाम्भो जी किस संत का संबंध कत्रिया सर्बीकानेर से है तो कत्रिया सर्बीकानेर से संबंध रखने वाले जो संत है उनका नाम है जस नात जी नाथ द्वारा के समीप इस्थित मोलेला गाउं किस कला के लिए प्रसिद्ध है पूछा हुआ कोशन है एक्जाम में यह है टेरा कोटा अंसर क्या हो जाएगा टेरा कोटा अगेन हाल ही के एक्जाम में पूछा हुआ कोशन है थेवा कला के लिए कौन सा जीला जो है वो प्रसिद्ध है तो थेवा कला के लिए आप लोग याद रखिएगा प्रताब गड़ बहुत ही फेमस है काश्ट कला का प्रधान केंद्र कौन सा है हमरे राजस्थान राज्य में काश्ट कला का प्रधान केंद्र जो है वो बस्सी है जो की कौन से जीले में आता है चित्तोडगड बस्सी चित्तोडगड गणगोर का प्रारंब कब होता है तो गणगोर का प्रारंब होता है प्रारंभु होता है चैत्र विशाद जिस्ट अर्शाद पहला महीना है ठीक है तो ये हिंदू नववर्ष के स्टार्टिंग पर गंडगोर का प्रारंभु भी होता है चैत्र शुक्ल त्रतिया को पुश्कर का मेला कब भड़ता है वेरी फेमस अजमेर में कार्तिक पूर्णिमा पर कब भड़ता है ये कार्तिक पूर्णिमा बाबा रामदेव का मेला कहां आयोजित किया जाता है तो ये बाबा रामदेव ये अलग है लोग देव का किशणी में आते हैं ठीक है जो बाबा आप कहा है तो ध्यान रखिए गा यह है aí पोकरन के पास में कहां पर बढ़ता है यह दो पर लोगता है वह कहा पर लगता है परबत Gul सर कौन जीले में है तो याद रखिएगा नागूर इंपोर्टेंट अगला कॉश्चन है जीन माता का मिला देखिए सभी के सभी ऐसे प्रशनम कर रहे हैं जो कैसे ना कैसे गोम फिर करके एक्जाम में आते ही आते हैं ठीके तो जो जीन माता का मिला है वो सीकर जीले में लगता है डिग्गी कल्यान जी का मिला ठीके बहुती फेमस गीत इन सभी के उपर होते हैं तो डिग्गी कल्यान जी का जो मिला है वो कहाँ पर लगता है टॉंक में तो डिग्गी पुरी का राजा भी बोलते है राजस्थान के पांच पीर कौन से हैं ठीके तो सबसे नमबर वन है इसके अंदर गोगा जी दूसरे नमबर पर आते है रामदेव जी येने कंठस्त कर लें आप लोग ठिक है फिर आते है पाबूजी नमबर चार पर आते है हडगूजी और पांचवे पीर कुँन से है मेहा जी इन सभी को क्या बोला जाता है पंच पीर बोला जाता है कोगा जी रामदेव जी पाबू जी अड़बू जी मेहा जी पाँच पीर है पूछावा क्वश्चन है मीरा भाई का जन्म कॉपरेटिव एक्जाम में पूछा गया है ये प्रश्चन मीरा भाई का जन्म कहा हुआ है तो यह हुआ था कुड की ग्राम मेड़ता में कुड की ग्राम मेड़ता जामभो जी का जन्म कहा हुआ था तो यह हुआ था नागोर में और नागोर में कौन सी जगह पढ़ती है पीपा सर पीपासर नागोर में चामबो जी का जनम हुआ था लकडी से निर्मित जो खिलोने हैं और कटपुतली हैं उसका जो निर्माण है उसके लिए कौन सा जीला फेमस है तो लकड़ी से निर्मित खिलोनों और कटपुतली के लिए याद रखेगा आप लोग उदैपुर अगेन हाले में पूछावा कोशन है चीनी मिट्टी के सफेद बर्दनों पर किये गए नीले रंग के अंकन को क्या कहते हैं नाम इसमें नीला आ रहा है तो आप लोग याद अच्छे से याद रख सकते हैं इसको इसे कहते हैं ब्लू पोटरी काँच पर बारिक सोने की जो नकाशी होती है उस काम को क्या कहते है उसको कहते है उस कला को कहते है थेवा कला और अभी पने पढ़ा था कि थेवा कला कौन से जीले की फेमस है मुल्यवान पत्थरों को तराशने का काम कहा किया जाता है ये काम किया जाता है जैपुर में जैपुर तो यहां पर समाप्त होते हैं क्लास 6 के राजस्थान जी के जो सोशल साइंस की बूक होती है क्लास 6 की वो पूरी के पूरी हम इन तीन वीडियोज में कम्प्लीट कर चुके हैं